एक बार एक कवी हुआ करता था, उसकी माली हालत इतनी खराब हुई कि घर में खाने के लाले पड़ गए इसी कारण उसने महल में जाकर राजा से मदद मांगने का फैसला किया राजा के मुलाय जाने पर उसने अपनी कवीताएं पढ़नी शुरू कर दी राजा बहुत प्रसंद हुआ और उसने कवी से अपना इनाम मांगने के लिए कहा कवी ने मोहरों से सजे शतरंज की और इशारा करते हुए कहा महराज अगर आप पहले खाने में चावल का एक दाना रखें और हर खाने के लिए उससे दुगना करते जाएं तो मैं समझूंगा मुझे मेरा इनाम मिल गया बस इतना ही राजा ने पूछा सिर्फ चावल का एक दाना और सोना नहीं जी हाँ महराज तो फिर ऐसा ही हो दर्बारियों ने चावल के दाने रखने शुरू कर दिये पहले खाने में एक, दूसरे में दो, तीसरे में चार, चौथे में आठ, इस तरह वो रखते गए जब डसमें खाने में चावल रखने की बारी आई, तो उन्हें चावल के 512 दाने रखने पड़े बीसमें खाने तक संख्या बढ़कर 5,24,288 हो गई आधे हिस्से तक आते आते, 32 में खाने में चावल के दानों की गिनती दो सो चौदा करोड, चौहत्तर लाक, तिरासी हजार, छे सो अरतालीस हो गई जल्द ही गिनती अर्बों खर्बों में बढ़ गई आखिरकार, अभागे राजा को अपना पूरा राजपाट उस चतुर कवी के हाथों सौपना पड़ा और इसकी शुरुआत, चावल के सिर्फ एक दाने से हुई थी कहानी की सीख, चक्र विद्धी की ताकत को कम नहीं आकना चाहिए अगर आप हर महीने नियम पूर्वक एक छोटी रकम निवेश करते हैं तब आपकी SIP आपके सेवा निवर्त होने तक एक बड़ी राशी बन सकती है